बागवटी जी ने यह जो कहा न सुबह की लार बहुत कीमती होती है मैंने इस पर थोड़े कुछ आठ जस पेशेंट है जिनको ऐसी ही कंडिशन है राइबिटी दोने के कारण शरीर में फुंसी हो गई खोड़ा हो गया गाओ बढ़ गया वो भरता नहीं मैंने उनको दवाएं बन किया होमियोपैती का फिर मैंने का भईया वागवटी जी ने का कि सुबह की लार बहुत कीमत एक तो मेरे पास गेंगरीन का पेशेंट है गेंगरीन हुआ डॉक्र कहता तब पेर काट नहीं पड़ेगा इसका कुछ होता नहीं अभी और कोई उसने विचारी ने साल बर लार लड़ा लगा के यह अपना ठीक कर लिया तब मेरे समझ में आया कि जानवर हमसे ज्यादा होशे आ है चोट लगते ही वो चाटना शुरू कर देते हैं फिर मैंने एक और एक्सपरिमेंट किया मेरे पास कुछ छोटे बच्चे हैं जिनको चश्मे हैं आँखों पर अब उनके मापाप बहुत परिशान है कि यह चश् में आये तो करते हैं अब आपको हैरानी होगी कि चश्में उतर गए सिर्फ यह लार लगा है आप भी करके देख लीजे जिनको भी चश्में बसंतर इतना है कि बच्चों को जल्दी उतरें आपको थोड़ा देर में उतरेंगे लेकिन उतर जाएंगे उम्र जादा बढ़े आखों में बहुत जलन होती है जैसे खूल उतर आया हो आखों में वह कंडिशन हो जाती है कोई भी आयूर्वेट की दवा आप खाएंगे तीन से चार दिन में ही बीमारी ठीक होती है लेकिन अपकी बार अगर यह बीमारी आये तो आप यह करना सुबह सुपह उठते इंग ट्रीट्मेंट कर रहा हूं उसकी आखें तेड़ी हैं वो देखता कहीं है और दिखता कहीं है उसको ऐसा है अब उसके मादा पिता गरीब है और वो ऑपरेशन का खरचा नहीं उठा सकते उस बच्चे पर मैं यही एक्सपरिमेंट कर रहा हूं लगब मुझे चार साड़े चार महीना हो गया है और उसका तेड़ापन जिसको हम लोग हिंदी में केते भेंगापन उसका भेंगापन लगातार कम हो रहा है और आखों की पुतलियां बिल्कुल बीच में सेट हो रहे हैं तो मुझे थोड़ी जिग्यासा हुए और मैंने एक बहुत बड़े वैग्यानिक को पूछा दिल्ली में कि ये लार में क्या है एक्चुली इसका एक्टिव इंग्रेडियंट क्या है तो उन्होंने का भाईया जितने एक्टिव इंग्रेडियंट मिट्टी में है वो सब लार में है तो मैंने आपको बता मिट्टी में अठारे एक्टिव इंग्रेडियंट धब्बा हो गया जैसे जल गए जलने का दाग होता है ना उस पर नियमित रूप से सवेरे की लार की थोड़ी थोड़ी मालिश करते रही है छे-ाठ महीने में धगगा धब्बा बिल्कुल साफ हो जाए जले हुए का धब्बा शरीर में और कोई ऐसा अंग में सफेब दाग द होती है इस इलाज बस इतना है कि साल भर करना पड़े मुफत का इलाज है फोकट का इलाज बागवट्ट जी ने जितने भी इलाज बताये हैं सब फोकट के और मुफत के बाहर जाने की ज़रूरत भी नहीं है तो आप इसकिन डिसीज में इसका एक्सपरिमेंट करिए आखो आई है कि आप दूसरों को भी बताते जाएए तो आपने अपना दुख तो कम कर लिया आप दूसरों का भी कम कराईए ना तब ही मोक्ष जाएंगे